जारखंट के रामगड केंट में गुनायतन प्रनेता परमपूजे मुनी श्री प्रमाट सागर जी महराज ससंग विराजमान है जहां भक्तों को प्रतिदिन गुरुवर के दर्शन पाने का स्वभागे प्राप्त हो रहा है इसी क्रम मी मंगलवार को गुरुवर की केश लोंच किया जैन संथ की चर्या स्वपर कल्यान की भाफना से भरी होती है श्रमन दीख्शा के बाद उनकी जीवन शैली मर्यादित हो जाती है इसी मर्यादा का भाग है केश लौच, इसके भी तीन भाग है जिसमें पहला है उत्तम जो वर्ष में चार बार किया जाता है दूसरा मध्यम जो तीन बार और तीसरा जगहन जो वर्ष में दो बार किया जाता है यह नियम हर जैन साधु को कर ना अनिवार रहे इसी परंपुरा का निर्वहन करते हुए गुडायतन प्रणेता परंपूजे मुनीश्री प्रमान सागर जी महराज ने दसमाई को केशलोच किये। केशलोच की क्रिया को साक्षात देख भक्त भाव विभोर हो गए। जैन संतो का दिकंबर वेश संसार के समस्त परिग्रह त्याग का प्रतीक माना जाता है। वर्ष में केशलोच जैसी क्रिया और दो से चार बार करना उनके आत्म बल का प्रतीक भी माना जा सकता है। जो जारखंड चेत्रे में जारखंड प्रदेश में एक उन्नत नगर की रूप में जाना जाता है। यहां परमपुझ गुर्देव आचरफगं विध्या सागाजी महराज के परमपुझ अच्छिश्च महामान मनीराज प्रमान सागाजी महराज। परमपुझ अच्छिश्च महराज परसों जिन्होंने प्रवेश किया, मंगल प्रवेश किया, आज गुर्देव के शुभा शुभा जो आशक उनका है, केस लौंच। परमपुझ अच्छिश्च अच्छिश्च महराज प्रती तीन माहें प्रवेश किया होने के पूर्व, अपने केसों का लुंचन अपने हाथों से करके परिशाह जयी बनते हैं। अधुद छमता उनकी प्रकड होती है, महा तपस्या देखने में कुछाजों की आती है, उनकी केस लौंच की द्रस को देख कर आती है। जैन फोकस के लिए रामगर कैंट जहरखंट से ब्यूरो रिपोर्ट।